Hi everyone, welcome to my channel thebakemydaay. आज हम बनाने जा रहे हैं Designer Chocolate Valentine special। ये देखिए, मैंने बनाई है पिस्ता फ्लेवर में और हम बनाएंगे साथ में रोज़ फ्लेवर में चॉकलेट। सबसे पहले मैंने वाइट चॉकलेट को मेल्ट कर लिया है और रेड चॉकलेट मैंने आपको बताई थी पहले मेरी लास्ट वीडियो में हमने कैसे मेल्ट किया और उसके अंदर कैसे कलर ऐड किया है। तो ये मेरे पास थोड़ी सी बच गई थी तो मैं इसके अंदर और वाइट चॉकलेट ऐड कर रही हूँ। इसके बाद हम इस चॉकलेट के हार्ट बनाएंगे छोटे-छोटे। ये मेरे पास चॉकलेट का मोल्ड है सिलिकॉन का। इसके अंदर हम पूरी चॉकलेट फिल नहीं करेंगे, हमें बिल्कुल हल्की लेयर चाहिए नीचे की तरफ, जिससे हमारे थिन हार्ट बन सकें। तो ये मैंने बना दिए हैं पीच कलर से। इसी तरह से हम लिप्स मोल्ड के अंदर भी लिप्स बनाएंगे और फिर हम बनाएंगे अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट मोल्ड के अंदर हम I L U ये बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। और इसको हम रख देते हैं साइड में सेट होने के लिए। अभी हम चॉकलेट और लेंगे। मैं आपको रेड कलर बना के दिखा रही हूँ कि हमने जैसे पहले रेड कलर बना रखा था, उसी के अंदर हमने ऑयल के अंदर थोड़ा सा पाउडर कलर लिया है, choco powder colour magic company का है, ये हम ऐड करेंगे। तो देखिए प्रॉपर कलर नहीं आएगा, ये फिर भी पीच कलर ही आएगा। तो प्रॉपर रेड कलर बनाने के लिए मैं आपको आगे टेक्निक बताऊंगी। गाइज़, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि और उसके साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं उनको नोटिफिकेशन मिल सके। तो ये देखिए अभी हमारे पास प्रॉपर रेड कलर नहीं है, मैं इसके भी लिटिल हार्ट्स बना रही हूँ। अभी मैंने आपको पिंक चॉकलेट दिखाई थी बटन वाली, तो हम लोग इसको मेल्ट करेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसके अंदर रेड कलर ऐड करेंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं या फिर आप ऑयल के अंदर ऐड करके और रेड कलर को मिक्स कीजिए, पाउडर कलर को, और फिर आप इसके अंदर ऐड कीजिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कैंडी कलर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप उससे थोड़ा सा ध्यान से कीजिए। ये देखिए इससे प्रॉपर रेड कलर आ गया। जब भी, भी आप रेड कलर बनाना चाहते हैं तो आप पिंक कलर बनाइए पहले, फिर उसके अंदर आप रेड कलर ऐड कीजिए। अगर आप पहले रेड डालेंगे तो वो पीच हो जाएगा, फिर उसके अंदर आप और रेड डालेंगे तो वो डार्क पीच हो जाएगा, बट रेड नहीं आएगा। तो ये देखिए मैंने अभी आपके सामने रेड कलर बनाया है। आप इसे हार्ट और लिप्स बना लीजिए इस तरह से जैसे मैंने बनाए हैं। तो अभी आपको पता चल गया होगा प्रॉपर रेड कलर कैसे आता है। ये मैंने सारे कलर्स में बना के रखे हुए हैं। अभी हम लेंगे डार्क चॉकलेट, इसको मैंने मेल्ट कर लिया है माइक्रोवेव में थर्टी सेकेंड के इंटरवल पे, और अभी हम इसको पाइपिंग बैग में फिल करेंगे।
ये देखिए इस तरह से। ये मेरे पास दो डिज़ाइनर मोल्ड है, designerbar मोल्ड। इसके अंदर जो डिज़ाइन है हम उसके अंदर थोड़ा थोड़ा इस तरह से फिल कर देंगे चॉकलेट को। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप भी बना सकते हैं इसी तरह से डिज़ाइन। और अभी हमारे पास जो ये वाला मोल्ड है इसके अंदर हम छोटे छोटे हार्ट्स बनाएंगे इस तरह से। देखिए अभी हम लेंगे वाइट चॉकलेट, इसको मेल्ट कर लिया है मैंने और इसको पाइपिंग बैग में फिल करेंगे। और जहाँ पे हमने हार्ट बनाए हैं वहाँ के वहाँ पर हम थोड़े थोड़े डॉट्स दे देंगे वाइट कलर के। ये मेरी जो पाइपिंग बैग के अंदर चॉकलेट विंटर की वजह से थिक हो गई थी तो मैंने इसको माइक्रोवेव कर लिया है। और इस तरह से देखिए आप डिज़ाइन बना लीजिए। अभी हमारे देखिए ये हार्ट्स रेडी हो गए हैं और मैं इसके अंदर जो वाइट चॉकलेट बच गई है हमारी पाइपिंग बैग के अंदर, इसके भी मैं लिटिल हार्ट बना लेती हूँ। और अभी हमारे पास देखिए ये यू रह गया था तो मैं ये इस चॉकलेट से यू बना रही हूँ। इसको हम रख देंगे साइड में सेट होने के लिए। ये देखिए हमारा I L ये रेडी हो गया है। अभी हम लेंगे वाइट चॉकलेट और इसके अंदर हम जो हमने पहले पीच कलर बना रखा था वो इसके अंदर मिक्स करेंगे और हमारा जो है हल्का पीच कलर आ जाएगा, यानी पिंक नहीं है ये पीच कलर है। गाइस जब भी, भी आप वाइट चॉकलेट के अंदर रेड कलर ऐड करते हैं तो वो पीच कलर आता है। अभी हम इसके अंदर रोज़ फ्लेवर ऐड कर रहे हैं। ये मेरे पास बेकर विला कंपनी का फ्लेवर है। ये आप देख सकते हैं आपको कितना फ्लेवर चाहिए। अगर स्ट्रॉन्ग है तो आप कम यूज़ कीजिए, अगर उसका फ्लेवर स्ट्रॉन्ग कम है तो आप लाइट यूज़ कीजिए। ये देखिए इस तरह से चॉकलेट के अंदर मैंने फ्लेवर ऐड करके और मोल्ड के अंदर पोर कर दिया है। और अभी हम इसको फ्रीजर में नहीं रखेंगे सेट होने के लिए। जब थोड़ी सी चॉकलेट हमारी सेट हो जाएगी तभी हम जो हमारे हमने आर्टिकल्स बनाए हैं चॉकलेट के वो इसके ऊपर प्लेस करेंगे। देखिए इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ, इस तरह से आपने जो भी बनाए हैं, जो भी आप अरेंज करना चाहते हैं वैसे कीजिए। अभी मैं इसके ऊपर ये नटी बॉल्स लगा रही हूँ। देखिए ये यूनिफूड कंपनी के हैं, अगर आप मंगवाना चाहते हैं तो आप अमेज़ोन से मंगवा सकते हैं। देखिए कितनी प्यारी लग रही है हमारी चॉकलेट। अभी हम इसके ऊपर सिल्वर फ्लेक्स अप्लाई करेंगे और लास्ट में आप इसके ऊपर सिल्वर स्प्रे आता है जो, वो भी आप स्प्रिंकल कर सकते हैं इसके ऊपर, तो चॉकलेट की शाइन और भी बढ़ जाएगी। देखिए कितनी ब्यूटीफुल चॉकलेट लग रही है हमारी। अभी हम बनाएंगे पिस्ताचियो फ्लेवर के अंदर। हमने वाइट चॉकलेट के अंदर ग्रीन कलर ऐड किया है, पाउडर कलर। तो ये भी मेरे पास कलर मिस्ट का कलर है, यानी कि बेकर विला कंपनी का। और इसके अंदर हमने ऐड किया है पिस्ताचियो फ्लेवर। ये मेरे पास बेला कंपनी का है।
और अभी हमारी पिस्ता फ्लेवर चॉकलेट बनेगी। जो दूसरा मोल्ड था मैंने उसके अंदर इस चॉकलेट को पोर किया है और हल्का सा हम इसे सेट करेंगे। बस फिर इसके ऊपर हम बाकी के आर्टिकल्स जो हमने बना रखे हैं पहले से वो अप्लाई कर देंगे। आपकी इच्छा है, आप जैसे मर्ज़ी इसके ऊपर अप्लाई कीजिए, जैसा मर्ज़ी आप डिज़ाइन बना सकते हैं। मैंने आपके सामने ये बनाकर दिखाया है। अगर आप बनाते हैं गाइस तो प्लीज़ आप बना करके मुझे टैग कीजिए, thebakemydaay page को टैग कीजिए। देखिए इस तरह से आप स्प्रिंकलर्स भी इसके ऊपर यूज़ कर सकते हैं। और अब इसके ऊपर मैं गोल्डन फ्लेक्स अप्लाई कर रही हूँ। देखिए ये चॉकलेट भी हमारी कितनी प्यारी लग रही है। हमारे दोनों चॉकलेट्स रेडी हैं बनके। तो आप भी इस तरह से डिज़ाइनर चॉकलेट्स बना सकते हैं थीम वाइज। जैसे मैंने ये Valentine special बनाई है तो आप भी बना सकते हैं, फेस्टिवल के अकॉर्डिंग भी आप बना सकते हैं, जो भी चॉकलेट्स आपको चाहिए डिज़ाइनर चॉकलेट। तो आप भी अपनी क्रिएटिविटी यूज़ कीजिए और बढ़िया बढ़िया डिज़ाइन बनाइए। देखिए कितनी ब्यूटीफुल चॉकलेट लग रही है। Thanks for watching.